हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope you guys are doing good और आप लोगों की तैयारी भी बहुत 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 अच्छी चल रही होगी, I am hoping. तो आज हम जिस चैप्टर के एग्जाम्पलर और पीवाईक्यूज करने वाले हैं वो चैप्टर है cell the unit of life. अब अगर आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाले अपना वेटेज वाला वीडियो देखा होगा do or die topics for biology का, तो आपको पता होगा कि पहले चार टॉपिक्स में ही आपके पास सेल बायोलॉजी आ जाती है, cell, cell the unit of life and cell cycle आ जाती है। तो टॉपिक तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी इसमें से काफ़ी आते हैं और किसी भी चीज़ की तैयारी बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस के तो हो नहीं सकती। अब सेल अगर आप पढ़ चुके हैं और अगर आपको एक्चुअल में जानना है कि आपको कितना आया है और कहाँ से क्वेश्चन और किस पैटर्न में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो तब तक पूरा नहीं होगा जब तक हम एग्जाम्पलर और पीवाईक्यू नहीं देखेंगे। तो उसी के लिए हम यहाँ पर आ गए हैं। पहले हम एग्जाम्पलर देखेंगे इस चैप्टर का और उसके बाद हम पीवाईक्यूज भी सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, शुरू करें, चलिए। तो बेटा अगेन बिफोर we begin, 2023 का neet अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो अनअकैडमी प्लस पे 21 मई से 2023 के बैच के लिए, 2023 के बैच के लिए भी नया कोर्स लॉन्च हो चुका है। That's really good news. तो अगर आप जिनको भी जानते हैं जो 2023 टारगेट कर रहे हैं, आपके कोई भी, अ, नोन पर्सन, तो उनको ज़रूर बताइए कि आनंद सर की टीम के साथ, उम्मीद टीम के साथ 2023 का बैच आप लोग एनरोल कर सकते हैं। बस आनंद कोड आपको यूज़ करना है और सारी की सारी टीम मिलकर आपको स्ट्रक्चर्ड वे में वहाँ पे 2023 का 1 ईयर का डिटेल कोर्स स्टार्ट कर चुकी है। तो बिना किसी देर के जाइए और उसको एनरोल कर लीजिए, राइट राइट। उसके सिवा हमारा क्रैश कोर्स तो चल ही रहा है, उसमें भी अगर आप चाहते हैं तो एनरोल कर सकते हैं using the same code Anand code. और ड्रीम टीम के साथ 2022 को तो हम वहाँ पर अच्छे से टारगेट कर ही रहे हैं। सब इन्फॉर्मेशन के लिए, अगेन सब इन्फॉर्मेशन के लिए ये चीज़ मैं बार बार इसीलिए रिपीट करती हूँ क्योंकि बच्चे उतनी ही बार इस चीज़ को पूछते हैं कि पीवाईक्यूज कहाँ मिलेंगे, पीडीएफ्स कहाँ मिलेंगे, एग्जाम्पल्स कहाँ मिलेंगे। तो सब कुछ आपके लिए, सब कुछ आपके लिए बेटा Anand Mani 001 Telegram channel पे अवेलेबल है, तो वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। उस Telegram Channel पे सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ्स, क्वेश्चन सब कुछ वहाँ पर आपके लिए अवेलेबल करवाया जाता है। इनफैक्ट न्यू वीडियोस के लिंक भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं, तो ज़रूर जाइए और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो अब हम हमारा cell the unit of life chapter के एग्जाम्पलर का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहा है बेटा, क्या कह रहा है? A common characteristics feature of plant sieve tube cells and most of mammalian erythrocytes. Erythrocytes मतलब आरबीसी। तो ये तो बहुत फेमस एग्जाम्पल है दोनों ही, हमारा मैमेलियन आरबीसी एंड प्लांट में सीव ट्यूब सेल। यूकैरियोट के ऐसे सेल जिनमें न्यूक्लियस नहीं होता, वरना हम सब यूकैरियोटिक सेल के पास न्यूक्लियस होता है, पर ये दोनों बहुत फेमस एग्जाम्पल है। अगेन आपकी एनसीईआरटी से आए हैं कि इनके पास न्यूक्लियस नहीं होता। तो क्या कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है इन दोनों के पास, सीव ट्यूब सेल और एरिथ्रोसाइट के पास, कि न्यूक्लियस एब्सेंट होगा, न्यूक्लियस एब्सेंट होगा, सिंपल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Select which one, which select one which is not true for ribosome. Not true आपसे पूछा जा रहा है। राइबोसोम दो सब यूनिट का बना हुआ है, बिल्कुल, एक स्मॉलर सब यूनिट होती है, एक लार्जर सब यूनिट होती है, दो का बना हुआ है। राइबोसोम से पोलीसोम्स बनते हैं, बिल्कुल, जब एक एमआरएनए पे बहुत सारे राइबोसोम्स जुड़ जाते हैं, चेन ऑफ राइबोसोम एक एमआरएनए पे जुड़ जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, पोलीसोम कहते हैं। तो ये बात भी सही है। मे अटैच टू एमआरएनए, बिल्कुल बेटा राइबोसोम एमआरएनए पे ही तो अटैच होने जाते हैं प्रोटीन की फॉर्मेशन के लिए, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। फिर क्या आ रहा है, have no role in protein synthesis, ऐसा नहीं है, जब एमआरएनए पे राइबोसोम्स आते हैं तभी प्रोटीन का सिंथेसिस आगे फॉर्मेट होता है, मतलब प्रोटीन के सिंथेसिस के स्टेप में है ये हमारे पास राइबोसोम्स का जुड़ना। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी, ये ट्रू नहीं है क्योंकि ऐसा होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहे हैं हमें, which one of these is not a eukaryote, not a eukaryote. अब देखो यूग्लीना को आप प्रोटोजोआ में पढ़ते हो, फिर ये आपके पास एल्गीज में आ गए। यहाँ पे एनाबीना जो है, एनाबीना जो है उसको हम कहाँ पढ़ते हैं बेटा, साइनोबैक्टीरिया में पढ़ते हैं ना, अगर आपको याद हो तो हम एनाबीना नाइट्रोजन फिक्सेशन साइनोबैक्टीरिया में पढ़ते हैं, जिनको हम ब्लू ग्रीन एल्गे भी कहते हैं, हमने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ा था। तो जो साइनोबैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है, मोनेरा है, प्रोकैरियोट है, यूकैरियोट नहीं है। तो बाकी अगर आपको नहीं भी पता था, पर आप एनाबीना के बारे में तो जानते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए साइनोबैक्टीरिया में हमने इनके बारे में पढ़ा था। आंसर क्या हो जाएगा, बी। आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है हमें, which of the following stains is not used for staining chromosome. तो बेटा सीधा यहाँ पर हमको दिख रहा है सेफ्रेनिन। सेफ्रेनिन हम कब पढ़ते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को स्टेन करने के लिए। सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया को स्टेन करने के लिए जिस स्टेन का नाम दिमाग में आता है सेफ्रेनिन का आता है। सेफ्रेनिन क्रोमेटिन को स्टेन नहीं करता, माइटोकॉन्ड्रिया को स्टेन करता है, ठीक है। बाकी मिथाइलिन ग्रीन, कामिन और फ्यूसिन तीनों से ही हम क्रोमेटिन को स्टेन कर पाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, question number five. Different cells have different sizes, बिल्कुल सही बात है, हर सेल का अलग साइज होता है। Arrange the following cells in an ascending order of their size. Choose the correct option among the following. Ascending मतलब आपको स्मॉल से लार्ज साइज के बारे में बताना है। अब हम माइकोप्लाज्मा के बारे में पढ़ते हैं, it is the smallest living cell. Mycoplasma के बारे में हम लोग क्या पढ़ते हैं, it's the smallest living cell. क्या साइज होता है बेटा, point two two point three micrometer, बहुत ही छोटा सेल है, 0.2 से 0.3 माइक्रोमीटर का होता है। वहीं ऑस्ट्रिच एग मिलीमीटर्स में होते हैं, सेवन टू एट मिलीमीटर्स है ना, हम पढ़ते हैं 7.5 से 8.7 मिलीमीटर्स में आते हैं। फिर आप ह्यूमन आरबीसी की बात करेंगे तो ह्यूमन आरबीसी आपके पास आ जाएंगे, ह्यूमन आरबीसी आपके पास आ जाएंगे, ह्यूमन, ठीक है। तो ह्यूमन आरबीसी की हम बात करें, okay okay sorry sorry sorry, यहाँ पर इसको करेक्ट कर लीजिए, करेक्ट कर लीजिए। ह्यूमन आरबीसी जो होते हैं बेटा वो आपके सेवन टू एट माइक्रोमीटर्स के होते हैं। आपके ऑस्ट्रिच एग मिलीमीटर्स में होते हैं और मिलीमीटर्स में भी 130 टू 170 मिलीमीटर्स, इसीलिए तो ऑस्ट्रिच को हम लार्जेस्ट सेल बोलते हैं। ऑस्ट्रिच क्या होते हैं? 130 टू 170 मिलीमीटर्स में होते हैं। मिलीमीटर्स बड़ी टर्म है, ten to the power minus three, micrometer छोटी टर्म है, ten to the power minus six. सबसे छोटू आपके सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स माइकोप्लाज्मा, सबसे बड़े आपके ऑस्ट्रिच एग। फिर देखो सबसे छोटे आपके माइकोप्लाज्मा, 1 सबसे छोटा, सबसे बड़े आपके ऑस्ट्रिच एग, 2 सबसे बड़ा, ऐसा दो ऑप्शन में है तो बाकी को तो कट कर दो। अब बचे ह्यूमन आरबीसी और बैक्टीरिया। तो बेटा ह्यूमन आरबीसी होते हैं 7 टू 8 माइक्रोमीटर के और बैक्टीरिया होते हैं आपके अप्रोक्सीमेटली 2 माइक्रोमीटर के। अप्रोक्सीमेटली आप इनको 1 टू 2 माइक्रोमीटर छोटा मान सकते हो। तो बैक्टीरिया छोटे होते हैं, बैक्टीरिया से बड़े ऑफ कोर्स ह्यूमन आरबीसी होते हैं। तो पहले 4 फिर 3, है ना, पहले 4 फिर 3। आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? ए। आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? ए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 6। Which of the following features is common to prokaryotes and many eukaryotes? मतलब ऐसी चीज प्रोकैरियोट में भी होती है और ज्यादातर, हर यूकैरियोट में नहीं तो ज्यादातर, मैनी इन्होंने यूज किया, ठीक है। अब देखो, देखो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का प्रेजेंट होना, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किसी भी प्रोकैरियोट में होती ही नहीं, तो ये तो क्या करें प्रोकैरियोट में भी हो और ज्यादातर यूकैरियोट में भी हो। फिर देखो मेम्ब्रेन बाउंड सब सेल्यूलर ऑर्गेनल्स, तो प्रोकैरियोट में तो होते ही नहीं, होते ही नहीं, इसको भी कैंसिल कर दो। फिर आपके पास आ रहा है क्रोमेटिन मटेरियल और एक आपके पास आ रहा है सेल वॉल प्रेजेंट। तो बेटा सेल वॉल जो है वो हर प्रोकैरियोट के पास होती है, बैक्टीरिया में हम लोग देखते हैं पेप्टिडोग्लाइकन की, और यूकैरियोट में भी प्लांट सेल में और बहुत यूकैरियोट्स में भी अपने आपके पास यूनिसेल्यूलर यूकैरियोट्स में भी जैसे फंजाई में सेल वॉल प्रेजेंट होती है। तो ये एक ऐसा फीचर है जो कि कॉमन है प्रोकैरियोट का भी और बहुत सारे यूकैरियोट का भी। अब आप सोचेंगे क्रोमेटिन मटेरियल के बारे में, बेटा chromatin material no doubt prokaryote, prokaryote और यूकैरियोट दोनों में प्रेजेंट है, but the type of chromatin material जिसकी हम बात करें, जिस वे में वो क्रोमेटिन मटेरियल प्रेजेंट होता है, अ, double standard circular, single standard circular, उसका जो टाइप है वो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में बहुत डिफरेंट है। आप कॉमन की बात कर रहे हो, है ना, तो प्रोकैरियोट में भी हो और बहुत सारे यूकैरियोट में भी हो, तो सेल वॉल प्रेजेंट यहाँ पर मोस्ट करेक्ट ऑप्शन में से हमारे लिए आ जाएगा, इसीलिए हम सेल वॉल प्रेजेंट को यहाँ पर ले रहे हैं कि ठीक है, मोस्ट करेक्ट यहाँ पे ये है कि आपके प्रोकैरियोट्स में भी है और बहुत सारे बहुत सारे यूकैरियोट्स में भी सेल वॉल प्रेजेंट है। तो एक जनरल, अ, स्टेटमेंट की टर्मिनोलॉजी से मोस्ट एक्सपेक्टेड आंसर यहाँ पर, मोस्ट एक्सेप्टेड आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, question number seventh, who propose the fluid mosaic model of plasma membrane. बहुत ही ज्यादा famous question, direct question, name हमको साइंटिस्ट का पता होना चाहिए। क्या नेम होता है बेटा, क्या नेम होता है यहाँ पे, Singer and Nicolson. Singer and Nicolson ने आपको क्या दिया था, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में आपको बताया था। ये तो याद कर लो, नहीं याद था तो याद कर लो, जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which of the following statement is true for a secretory cell. मतलब वो सेल किसी ना किसी तरीके का सिक्रीशन कर रहा है, या तो वो कोई ग्लैंडुलर सेल है या कोई एंजाइम बना रहा है, किसी ना किसी वे में सेल सिक्रीट कर रहा है। जब सेल सिक्रीट करता है बेटा प्रोटीन को, आपको पता है अंदर एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम काम करता है। ये कह रहे हैं इनमें से कौन सा ट्रू है सिक्रीटरी सेल के लिए। तो देखो गोल्गी अपैरेटस का एब्सेंट होना ऐसा नहीं होगा। जब सिक्रीशन करनी है तो ईआर और गोल्गी बॉडी मिलके काम करते हैं, गोल्गी बॉडी टैग करता है तभी तो सारा का सारा वेसिकल बाहर जाता है, तो गोल्गी अपैरेटस तो एब्सेंट नहीं हो सकता। फिर देखो क्या लिखा है, R E R is easily observed in the cell, तो ये बात ठीक है, आर ई आर तो होगा तभी प्रोटीन बनेगा, बिल्कुल ठीक है। Only S E R is present, ये बात गलत है, एस ई आर के साथ आर ई आर भी होना चाहिए, एस ई आर बाहर के लिपिड पैकिंग बनाएगा लेकिन आर ई आर प्रोटीन बनाएगा, तो only S E R is present ये बात सही नहीं होगी उस सिक्रीटरी सेल के लिए। फिर क्या लिखा है, secretory granules are formed in nucleus, नहीं बेटा, सिक्रीटरी ग्रैन्यूल्स या वेसिकल्स आपके साइटोप्लाज्म में बनते हैं, आपके ई आर और गोल्गी बॉडी के जॉइंट फंक्शन से बनते हैं, न्यूक्लियस में नहीं बनते। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, बी। आंसर क्या हो जाएगा बच्चे हमारे पास, बी। ठीक है, समझ में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ। डायरेक्ट आपका टर्मिनोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन, कोई दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन नहीं। टोनोप्लास्ट के बारे में पूछा है, टोनोप्लास्ट किसकी मेम्ब्रेन होती है, वैक्यूल की मेम्ब्रेन होती है। तो आंसर क्या आ जाएगा, it's the memory membrane boundary of the vacuole of plant cell. कोई ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत यहाँ पे नहीं है, वैक्यूल की मेम्ब्रेन को हम लोग टोनोप्लास्ट कहते हैं, है ना। आंसर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 10, which of the following is not true for a eukaryotic cell. अब ध्यान से देखना, यूकैरियोटिक सेल के लिए इनमें से कौन सी चीज ट्रू नहीं है। Cell wall is made up of peptidoglycan. तो बेटा अगर मैं यूकैरियोट की बात करूं, प्लांट सेल की बात करूं, तो उनकी सेल वॉल किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है, ठीक है। और मैं यूकैरियोट की बात करूं, यूनिसेलुलर यूकैरियोट फंजाई की बात करूं, तो उनकी सेल वॉल किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। यहाँ पर अगर आप पेप्टिडोग्लाइकन पढ़ रहे हैं तो पेप्टिडोग्लाइकन किसकी सेल वॉल होती है, बैक्टीरिया की होती है, बैक्टीरिया की होती है। तो सेल वॉल बैक्टीरिया की पेप्टिडोग्लाइकन की बनी है, यूकैरियोट की नहीं। यही स्टेटमेंट क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो आंसर तो हमें मिल गया, लेकिन हम बाकी ऑप्शंस भी देखेंगे। क्या लिखा है, एटीएस राइबोसोम प्रेजेंट होता है साइटोप्लाज्म में यूकैरियोट के, सही बात लिखी है। माइटोकॉन्ड्रिया में सर्कुलर डीएनए होता है यूकैरियोट्स में, सही बात लिखी है। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं यूकैरियोट में, सही बात लिखी है। तो कौन सी बात गलत हो जाती है कि सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकन्स की बनी हुई है, ये बात यहाँ पर गलत हो जाती है, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। क्या कह रहा है हमें question number eleventh, which of the following statement is not true for plasma membrane. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लिए ट्रू नहीं है, ध्यान से पढ़ना। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में क्या लिखा है, it is present in both plant and animal cell. Plant के पास भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, एनिमल के पास भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, सही बात लिखी है। फिर क्या कह रहे हैं, lipid is present as bilayer in it, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बाईलेयर के फॉर्म में प्रेजेंट होती है, बिल्कुल होती है। फिर क्या लिखा जा रहा है, protein are present integrated as well as loosely associated within the bilayer. ये बात भी बिल्कुल सही लिखी है कि लिपिड बाईलेयर में प्रोटीन प्रेजेंट होता है, चाहे इंटीग्रेटेड हो चाहे लूजली एसोसिएटेड हो, लेकिन प्रेजेंट होता है। हम देखते हैं वहां पे चैनल्स के फॉर्म में, अ, बाहर की तरफ अंदर की तरफ, बिल्कुल सही बात है।
फिर क्या कह रहे हैं, carbohydrate is never found in it. तो बेटा ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड्स कहाँ से पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं ना, लिपिड से या तो कार्बोहाइड्रेट अटैच होगा या प्रोटीन से अटैच होगा। आपकी मेम्ब्रेन पे दो फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है, या तो ग्लाइकोलिपिड की फॉर्म में या फिर ग्लाइकोप्रोटीन की फॉर्म में। आप समझते हैं इसका क्या मतलब होता है? आपको पता है कि आपकी लिपिड बाईलेयर जो यहाँ पर प्रेजेंट है इस तरीके से आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, और उसी के साथ बीच-बीच में कुछ प्रोटीन्स भी प्रेजेंट होते हैं जो कि कंप्लीट भी हो सकते हैं और बाहर की तरफ भी हो सकते हैं, इंटीग्रेटेड भी हो सकते हैं, लूजली अटैच्ड भी हो सकते हैं। उस लिपिड की बाईलेयर पे और उस प्रोटीन पे जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर क्या अटैच्ड होते हैं बेटा? आपके कार्बोहाइड्रेट्स अटैच्ड होते हैं। अगर वो कार्बोहाइड्रेट्स की चेन अगर वो कार्बोहाइड्रेट्स की चेन प्रोटीन से अटैच्ड होती है या फिर वो कार्बोहाइड्रेट्स की चेन जिसको आप कुछ भी ले सकते हैं, यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल भी ले सकते हैं, सॉरी कोलेस्ट्रॉल तो फैट की फॉर्म में हो गया, राइट। तो वो कार्बोहाइड्रेट किससे अटैच्ड हो सकता है? लिपिड से अटैच्ड हो सकता है या फिर आपके प्रोटीन से अटैच्ड हो सकता है। अगर लिपिड से अटैच होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? Carbohydrate attached to lipid of plasma membrane, इसको हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोलिपिड कहते हैं। And carbohydrate attached to protein of plasma membrane, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? ग्लाइकोप्रोटीन कहते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा कि carbohydrate is never found in it, ये बात गलत हो जाएगी क्योंकि कार्बोहाइड्रेट तो प्रेजेंट होता है। आंसर क्या हो जाएगा? डी। हमने थोड़ा सा डिटेल में पढ़ भी लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। किसकी बात हो रही है? प्लास्टिड्स की बात हो रही है, क्लोरोप्लास्ट की बात हो रही है। ये पूछ रहे हैं कि प्लास्टिड माइटोकॉन्ड्रिया से अलग कैसा है इन पर्टिकुलर फीचर्स में से, तो आपको आंसर देना है। आपका प्लास्टिड और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों टू लेयर्स का बना हुआ है, दोनों में राइबोसोम्स प्रेजेंट हैं, दोनों में डीएनए प्रेजेंट होता है, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल होते हैं, लेकिन आपके क्लोरोप्लास्ट के पास थाइलाकोइड्स होते हैं और आपके माइटोकॉन्ड्रिया के पास थाइलाकोइड्स प्रेजेंट नहीं होते। तो क्या डिफरेंस हो गया? थाइलाकोइड्स का प्रेजेंट होना डिफरेंट हो गया। इस तरीके से वो सिक्के जैसे ग्रैना प्रेजेंट होते हैं ना, वो किसमें प्रेजेंट है? सिर्फ आपके प्लास्टिड में प्रेजेंट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number thirteen. Which of the following is not a function of cytoskeleton in a cell? इनमें से कौन सा साइटोस्केलेटन का फंक्शन नहीं है? साइटोस्केलेटन में आप पढ़ते हो ना माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट, इंटरमीडिएट फिलामेंट, तीन चीजें पढ़ते हो। इनका काम क्या होता है? सेल को शेप देना, सेल को स्ट्रेंथ देना, सेल को सपोर्ट देना, अंदर जो ऑर्गेनल प्रेजेंट है उनको सपोर्ट देना। फिर आप माइक्रोट्यूबुल से देखो, ट्यूबुलिन प्रोटीन में आप पढ़ते हो, एक्टिन, एक्टिन के बारे में आप पढ़ते हो, आप सीलिया फ्लैजिला पढ़ते हो माइक्रोट्यूब्यूल से, वो सब क्या करते हैं? सेल को मोटिलिटी भी देते हैं। तो आपके साइटोस्केलेटन मोटिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
लेकिन इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्टेशन में उनका कोई लेना देना नहीं होता। जो सेल के अंदर ट्रांसपोर्टेशन हो रहा होता है वो वेसिकल्स के थ्रू हो रहा होता है, आपके एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम से हो रहा होता है। साइटोस्केलेटन का उस मूवमेंट में, उस ट्रांसपोर्टेशन में कोई लेना देना नहीं होता। तो इनमें से कौन सा फंक्शन नहीं है साइटोस्केलेटन का? इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्ट, ठीक है, इन करके। तो बस दिस वर द क्वेश्चंस, इतने ही थे, कम क्वेश्चंस थे एग्जाम्पलर के। आई नो हम पीवाईक्यू में डिटेल में इस चैप्टर को कर लेंगे, बट इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं, एटलीस्ट आपको पैटर्न की इन्फॉर्मेशन यहाँ से अच्छे से हो जाती है और जो चीज़ें हमें नहीं आती वो हमें ज़्यादा अच्छे से यहाँ पे अगर याद हो जाती है, है ना। तो if you are liking this pattern of PYQ and exemplar, do like this video, do show your support, एक थम्स अप जरूर छोड़ के जाया कीजिए। And if you are new to this channel, please subscribe to the channel ताकि आपको सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you so much, will meet again next time with another video. Bye bye.